यूपी में छापेमारी पर राजनीति अब और ज्यादा गर्माती जा रही है, क्योंकि छापेमारी 40 घंटे तक चली। मऊ में राजीव राय के ठिकानों पर छापेमारी शनिवार रात ही खत्म हो गई थी, लेकिन बाकी शहरों में अखिलेश के करीबियों पर इनकम टैक्स विभाग का छापा जारी रहा। इसी वजह से यूपी की राजनीति में ये मुद्दा छाया हुआ है। AkhileshYadav और BJP नेताओं के बीच वार पलटवार का फिलहाल सबसे बड़ा मुद्दा यही है, जिस पर अब अखिलेश को कांग्रेस की प्रियंका गांधी का साथ भी मिल रहा है। दरअसल शनिवार को रायबरेली में AkhileshYadav ने कहा था कि आईटी विभाग के बाद ईडी और सीबीआई भी आएगी। अब यही बात लखनऊ में पोस्टरों के जरिए कही जा रही है। छापेमारी को BJP के बदले की कार्रवाई बताने वाली SamajwadiParty के लखनऊ ऑफिस के बाहर होर्डिंग्स पोस्टर्स लगाए गए हैं और इन पोस्टर्स पर लिखा गया है कि हमारे पास अखिलेश है, BJP के पास इनकम टैक्स, सीबीआई और ईडी है। अखिलेश की पार्टी नया इक्वेशन गढ़ रही है और income tax plus CBI plus ED equal to BJP. वहीं इस मामले में अब AkhileshYadav को कांग्रेस का साथ भी मिल रहा है। जी हां, प्रियंका गांधी ने कहा है कि सच है कि BJP की केंद्र सरकार केंद्रीय एजेंसी का गलत इस्तेमाल करती है, मेरे साथ भी यही किया था। प्रियंका गांधी ने कहा कि ये सरकार अपनी एजेंसियों का ऐसे ही इस्तेमाल करती है, जहां चुनाव होते हैं वहां किसी न किसी को प्रताड़ित करती है। तो एक बार फिर से जब से ये छापेमारी शुरू हुई है तब से लेकर अब तक सियासत काफी गर्म होती जा रही है और ये लगातार मुद्दा अब उठाता जा रहा है विपक्ष। साथ ही आपको ये बता दें कि अब AkhileshYadav को प्रियंका गांधी का साथ भी मिल रहा है।